अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक किजेगा और ज्यादा-शयदा शेयर किजेगा तो स्टार्ट कर लेते हैं पटैटो स्नेक्स बनाना बहुत ही टेस्टी और आसान नाश्ता बनाने के लिए यहां पर मैंने एक बड़ा बोल लिया है और इसमें म अधा कप के करीब मैदा तो अभी मैं आधा कप डाल रहे हूं बाद में जरत पड़ेगी तो और यूज़ करेंगे और साथ में यहां पर डाल रहे हूं एक प्यास मीडियम साइज का बारी कटा हुआ और यहां पर मैं आधा कप के करीब शिमला मिश डाल रहे हूं बारी कट यहां पर मैंने आधा चमच से थोड़ा कम नमक डाला है। साथ में डालनेंगी चिली फ्लेक्स, तो आधा चमच चिली फ्लेक्स, काली मिर्च का पाउडर, एक चुधाई चमच, और यहां पर मैं डाल रहे हूं औरिगैनो आधा चमच, जिसे की बहुत ही अच्छा टेस्ट आ अगर आपके पास नहीं है तो सिर्फ काली मिर्च के पाउडर से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और अब सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करना है। जैसे हम आटा त्यार करते हैं बिल्कुल वैसे ही से त्यार करेंगे बिन पाली डाले। और एक तब टाइट दो त्यार करना है और यहां पर यह थोड़ा सा गीला लग रहा है तो मैं एक चुथाए कप के करीब आटा और डाल रही है। यहां पर मैंने मैदे का यूज किया है आप चाहे तो गेहू के आटे से भी बना सकते हैं। और यहां पर मैंने टाइट दो तयार कर लिया है और इसमें डाल लेते हैं एक चुमच के करीब तेल मिला लेंगे इसे। पानी का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे केवल हमें आलू से ही यह दो तयार करना है। आलू में काफी मौशर है। और यहां पर बना आल को भी बहुत अच्छे से मिला लिया है। अब यहां पर नहीं केवल पांच मिनट के लिए धक्या रखूंगी तो पांच मिनट से ज्यादा नहीं रखेंगे। तो मैं इसे 5 मिनट के ढख्या रख देती हूं। और यहां पर डो को रखे विए 5 मिनट हो गये है। तो इसे बोल से निकाल कर किचन काउंटर पर रखेंगे। तो किचन काउंटर पर अच्छे से साफ कर लेना है। और एक पर इसे हलके से और मैश करेंगे। और बड़ी सी लोई बना लेनी है तो देखिए बड़ी सी लोई मैने त्यार कर लिये तो लगाएंगे तो सुखा मैदा लिया याँ तो सुखे मैदे को अच्छे से डस्कर लेंगे और इसे हम अब बेलन की हल्प से बेल लेंगे और यहां पर इसका जो शेप है मैं स्क्वाइर बना रही हूं ताकि मैं इससे स्क्वाइर पीसिस निकाल पाऊं तो एसे हाथों से से हम शेप दे देंगे ताकि जो हमने यह बेली है रोटी बड़ी सी यह स्क्वाइर शेप में आ जाए तो यह देखें स्क्वाइर शेप में आ गई और बिल्कुल इक्वाली होनी चाहिए चारो तरफ से कहीं से भी मोटी पतली ना हो एलब्धा से बना रही है अगर स्क्रचराइब यह नहीं बन पाई तो आप इसे नपकार सभी सामे किना मैं इस बड़ी तो करना सकते हैं मैं इस को तरू आरो में आप पफास्वेश कटा ज़्यान रखाया ना बहु cognitive चाहिख के इस कट करोंगे एक नाइफ लेके इसके हम पीसिस कट कर लेंगे बहुत अराम से इसके पीसिस कट जाते हैं कोई प्राब्लम नहीं होती है बस डो टाइट होना चाहिए अगर गीला डो होगा तो यह नहीं बन पाएगा और यह मैंने पीसे सकट कर लिया है और यह देखिए इस तरीके से यह स्क्वार वाला पीश हमारा तयार हो गया है थोड़ा साम इसे हाथों से भी शेप दे देंगे ताकि यह बिल्कुल स्क्वार शेप में आ जाए और इस तरीके से हम सब को तयार करके रख लेंगे प्लेट में और यहां मैंने सब को इस तरीके से बना लिया है अब चलते हैं इने सेलो फ्राय करने के प्रोसेस में गैस पर मैंने एक नॉस्टिक पैन चड़ाया है और इसमें डालेंगे तेल तो डो टेबल स्पून के करीब इसमें हम तेल डाल लेंगे चारो तरफ अच्छे से फेला लेंगे और इसमें पीसेस बना की रखे हैं एक एक करके समें डाल देंगे तो अभी मैं इतना ही फ्राय कर रही हूं बाकी बाद में करूंगी तो यहां पर मैंने पीसेस डाल दी है और बचे में पीसेस में बाद में फ्राय करूंगी और जब यह सारे पीसेस एक तरफ से फ्राय हो जाएंगे तब हम दूसरी तरफ से फ्राय करेंगे और अब इन्हें हम पलट लेते हैं और देखिए इसमें बहुत अच्छा कलर आया तो बिल्कुल ऐसा ही कलर आने तक हम सभी को फ्राय कर लेंगे अधरल अधरल्ट ब करें नियाचे से ऊसमेर यहां पर मैंने तक हम सब्सक्रेवा खुए करेंगे यहां पर मैंने सारे पीसेस फ्राय कर लेँए हैं और यह अन्दर तक चाहि ब स्कुइम्रें पहलें दूबारा से तेल डालेंगे तो तेबल स्पून मैने तेल डाला है और बचे वे पीसिस हम डाल देंगे और इनको भी वैसे ही फ्राइब कर लेंगे जैसे हम पहले सब को किया है और यहां पर मैंने सारे पीसिस बहुत अच्छे से फ्राइब कर लिया है देखिए बहुत ही बड़ी आसा कलर आया है तो इसी तरीके से इनको फ्राइ कर लेना है इसे आप चटनी केचप किसी के साथ भी खाएंगे बहुत ही ट्यास्टी लगता है इसे आप लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं कभी भी बना सकते हैं चाय के टाइम पर भी तो इस रेसिपी को जरूर ड्राइ कीजिए और अच्छा लगने पर फैमिली और फ्रेंस में शेयर कीजिए मेरे साथ कमेंड करके शेयर कीजिए रेस्पी आपको कैसी लगी मिलते है नई रेस्पी के साथ नए अपिसोड में धन्यवाद